Subscribe कीजिए TechGuruMukesh चैनल को और बेल आइकन को दबाइए, ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कीजिए लेटेस्ट टेक्नोलॉजिकल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम मुकेश और आप देख रहे हैं TechGuruMukesh चैनल। दोस्तों, इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी जिस वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था कि पासपोर्ट साइज फ़ोटो आप adobe photoshop में कैसे बना सकते हैं और फोटो बनाने के बाद उसको सीट पे कैसे आप पेस्टिंग कर सकते हैं। और उस वीडियो में आप लोगों ने कमेंट किया था और आपने मुझसे पूछा था कि adobe photoshop में id card को कैसे क्रिएट करेंगे, id card कैसे बनाएंगे, उसका प्रोसेस बताने के लिए। तो आपका इंतजार हुआ खत्म और आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि adobe photoshop में आप कैसे id card बना सकते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में दिए हुए बेल आइकन को प्रेस करके ऑन कर लीजिए ताकि जो भी हमारी लेटेस्ट वीडियो है उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए अब मैं आपको लेके चलता हूँ कंप्यूटर के स्क्रीन पे और वहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ ये सारा कंप्लीट प्रोसेस। तो दोस्तों, अभी आ गया हूँ मैं अपनी डेस्कटॉप की स्क्रीन पे और इसको यहाँ से मैं मिनिमाइज़ कर देता हूँ। ठीक है, अब यहाँ से मैं photoshop ओपन कर लेता हूँ डबल क्लिक करके। तो अभी photoshop ओपन हो रही है। जैसे ही आप photoshop ओपन कर लेते हैं, photoshop ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे क्रिएट न्यू के ऊपर जाना है। आप यहाँ से क्रिएट न्यू ले सकते हैं या फिर आप फाइल में आएंगे और यहाँ पे आप क्रिएट न्यू पे क्लिक कर देंगे या फिर आप कंट्रोल और एन प्रेस करेंगे, शॉर्टकट है, तो भी आप न्यू पेज ले सकते हैं। तो मैं सिंपली यहाँ पे क्रिएट न्यू पे क्लिक कर देता हूँ। क्रिएट न्यू पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का एक विंडो ओपन होगा। न्यू विंडो ओपन होते ही आपको लेटर का साइज ले लेना है। लेटर स्टैंडर्ड पेपर साइज है, इसका जो मेजरमेंट है आप यहाँ पे देख सकते हैं, साढ़े आठ इंची का इसका विड्थ है और इसकी हाइट जो है वो ग्यारह इंची की है और थ्री हंड्रेड डी पी आई का इसका रेजोल्यूशन है। इसके बाद हम यहाँ पे क्रिएट पे क्लिक कर देंगे। तो आप यहाँ देखेंगे तो हमारा जो पेपर है वो अब यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। अब हमें क्रिएट करना है अपना id card का लेआउट। तो id card के लेआउट को क्रिएट करने के लिए उसके लिए हम यहाँ पे लेफ्ट साइड का जो टूल्स है हम इसको यूज़ करेंगे। हम यहाँ सब इस टूल में हम सबसे यहाँ पे नीचे आ जाएंगे। यहाँ पे रेक्टेंगल टूल पे आप इसका शॉर्टकट नोट कर सकते हैं, ये यू प्रेस करेंगे तो ये इसका शॉर्टकट है। तो सिंपली मैं इसके ऊपर क्लिक कर देता हूँ और इनमें से आपको यहाँ पे क्लिक करना है रेक्टेंगल टूल पे। रेक्टेंगल टूल पे यहाँ पे हम क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद हम यहाँ पे अपने ब्लैंक पेज में आएंगे। ब्लैंक पेज में हम अपने माउस का लेफ्ट क्लिक करेंगे, जो सिलेक्शन बटन होता है उसको हम यहाँ पे ब्लैंक पेज पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पे दोस्तों आता है क्रिएट रेक्टेंगल। क्रिएट रेक्टेंगल में यहाँ पे विड्थ है और हाइट है। तो यहाँ पे हमें जो हमारा id card का स्टैंडर्ड साइज होता है हमें वो यहाँ पे डाल देना है। दोस्तों id card के जो है डिफरेंट डिफरेंट साइजेस होते हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं C R seventy nine, C R eighty और सी आर हंड्रेड। तो दोस्तों डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ में ये अलग-अलग कोड्स लगते हैं। हमारे यहाँ पे इंडिया में जो स्टैंडर्ड है वो है सी आर एटी और सी आर एटी जो है हम हॉरिजॉन्टल में लेंगे इस टाइप में। और सी आर एटी की जो साइज़ होती है वो होती है eighty six M M width into fifty four M M इसकी हाइट। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो इसकी जो विड्थ है वो है एट्टी सिक्स एम एम और इसकी जो ये हाइट है वो है फिफ्टी फोर एम एम। तो वापस से आते हैं हम अपने photoshop पे। अब यहाँ पे हमें इसमें विड्थ डालनी है और यहाँ पे हाइट डालनी है। तो आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे जो साइज मांग रहा है वो पिक्सल्स में मांग रहा है। जैसे आप यहाँ पे देख रहे होंगे पी एक्स लिखा हुआ है, तो पी एक्स का मतलब होता है पिक्सल्स। तो हमें इसको इग्नोर करना है, पिक्सल्स में साइज डालने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आपको पिक्सल्स के साइज़ पता है तो आप यहाँ पे डाल सकते हो। बाकी हम यहाँ पे डालेंगे एम एम में साइज़। एम एम में डालने के लिए हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे इसको सिलेक्ट करेंगे और हमारा जो विड्थ है वो है एट्टी सिक्स एम एम, तो हम यहाँ पे लिख देंगे एम एम, एम लिखेंगे। फिर नेक्स्ट में आएंगे, नेक्स्ट जो हमारा हाइट जो है हमारी इसकी है वो fifty four M M, M M लिख देंगे। अब ये तो हमारी साइज क्रिएट हो गई id card की। अब हमें इसका कॉर्नर क्रिएट करना है। तो जो id card का जो डिफ़ॉल्ट कॉर्नर होता है वो होता है थर्टी फाइव पिक्सल का। तो यहाँ पे हम थर्टी फाइव लिख देंगे, थर्टी फाइव, थर्टी फाइव, और पिक्सल जो है दोस्तों ये खुद ही उठा लेता है। थर्टी फाइव पिक्सल टाइप कर देने के बाद हमें यहाँ से इसको ओके कर देना है। जैसे हम ओके कर देंगे हमारा जो id card का फॉर्मेट है वो यहाँ पे रेडी हो जाता है। तो अब आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा ये जो कार्ड का साइज़ है eighty six M M into fifty four M M का साइज़ है। इसको थोड़ा मैं जूम कर लेता हूँ। जूम करने के लिए हम आल्ट बटन को प्रेस करते हैं और अपने माउस का व्हील की को हम आगे की तरफ प्रेस करते हैं तो ये जूम हो जाता है। और दोस्तों इसका id card को हमें उठा के यहाँ से और हमें यहाँ पे डाल देनी है। अब हमें यहाँ पे इसका एक और कॉपी कर लेना है। तो कॉपी करने के लिए हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे और आल्ट बटन को प्रेस करेंगे और इसको राइट की तरफ ड्रैग कर लेंगे इस तरह से। तो आप यहाँ पे देखेंगे तो हमारा एक लेफ्ट में id card बन चुका है और एक राइट में बन चुका है। तो बेसिकली हम इसको यूज़ करेंगे फ्रंट के लिए और इसको यूज़ करेंगे बैक के लिए। अब इसके ऊपर मैं आपको एक id card लगा के बताता हूँ कि हम कोई भी अगर id card है हमारे पास, जैसे Aadhaar card, PAN card, voter ID card, या फिर अभी जो कार्ड्स बन रहे हैं कोविड के, जिन्होंने टीकाकरण करवा लिया है उसके कार्ड बन रहे हैं कोविन id card, तो वो भी आप यहाँ पे बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पे जो id card use करने वाला हूँ वो है pan card. तो pan card को मैं ओपन कर लेता हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं अब मैंने pan card यहाँ पे ओपन कर लिया है। और दोस्तों ये एक ई pan card है और ई pan card कैसे डाउनलोड करते हैं इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाई हुई है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो उस वीडियो का लिंक मैं यहाँ पे आई बटन में और इस वीडियो के एंड में उसका थंबनेल दे दूंगा। आप वहाँ पे क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हैं और ई pan card को आप डाउनलोड कर सकते हैं। बेसिकली ई pan card जो है वो दो से तीन दिन में बन जाता है। आप ई pan card को डाउनलोड करके और उसको id card में बनाकर प्रिंट करके भी अपना काम आप कर सकते हैं। तो दोस्तों अब बात आती है हमें इस pan card को हाई रेजोल्यूशन में कटिंग करने की।
ताकि जब हम इसकी प्रिंटिंग करेंगे तो ये हाई रेजोल्यूशन में प्रिंट होके आएगा। तो दोस्तों id card की कटिंग करने में ही काफ़ी लोग मिस्टेक करते हैं। मैं आपको बताऊंगा pan card को हम किस तरह से कटिंग करेंगे फ्रंट की और बैक की, कि उसकी जो क्वालिटी है हाई रेजोल्यूशन में आए। उसके लिए दोस्तों हमें क्या करना है, हमें हमारा जो ये pan card है इसको हमें जूम कर लेना है और इतना जूम करना है कि यहाँ पे हमारे पूरे फ्रेम में ये बिल्कुल फिट आए। तो इसको हम यहाँ से जूम कर लेते हैं और पहले हम कटिंग करेंगे हमारे इस लेफ़्ट वाले की। तो इस लेफ़्ट वाले को पहले मैं जूम कर लेता हूँ। तो दोस्तों ये जो साइज़ है ये बिल्कुल परफेक्ट साइज़ है। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। दोस्तों कई लोग id card को कटिंग करने के लिए उसको क्या करते हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले लेते हैं। जबकि स्क्रीनशॉट आप कभी भी लेते हैं तो उसका जो क्वालिटी है वो कट जाता है, उसके पिक्सल जो है वो फटने लग जाते हैं। तो कभी भी आपको स्क्रीनशॉट नहीं लेना है इसका। आपको यहाँ पे स्निपिंग टूल का यूज़ करना है। आप यहाँ पे अगर आप विंडो टेन यूज़ कर रहे हैं तो आप यहाँ पे सर्च कर लेंगे स्निपिंग टूल को। आप यहाँ पे देख सकते हैं स्निपिंग टूल, इसको हम यहाँ पे क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद हम यहाँ से इसको न्यू पे क्लिक कर लेंगे। इसको मैं साइड में कर देता हूँ। न्यू पे जैसे आप क्लिक कर लेते हैं तो आप यहाँ पे देखेंगे साइड साइड में यहाँ पे एजेस बने हुए हैं। हमें इन एजेस के अंदर अंदर से इस id card की कटिंग करनी है। तो हमने यहाँ पे न्यू पे क्लिक किया और न्यू पे क्लिक करने के बाद हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और इस तरह से हम इसकी कटिंग करेंगे। हम इतना ही लेंगे कि जितना pan card है हमारा। तो अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो pan card है बिल्कुल एक्चुअल साइज़ में यहाँ पे कटा है। कोई भी एजेस जो है इसके, कोई भी एजेस जो है इसके साथ में नहीं आई है। तो इस तरह से हम कटिंग कर लेंगे। कटिंग करने के बाद हम यहाँ से क्या करेंगे, यहाँ से कॉपी कर लेंगे। अगर आपको कॉपी का टूल यहाँ पे नहीं मिलता है तो आप यहाँ पे एडिट में आएंगे और एडिट में आने के बाद यहाँ पे कॉपी, कॉपी पे क्लिक कर देंगे और फिर हम ओपन करेंगे हमारा photoshop. photoshop में आ जाएंगे। photoshop में आने के बाद हम यहाँ पे इसको पेस्ट कर लेंगे। इसको मैं थोड़ा साइड में कर देता हूँ। सेम इसी तरह से हम इसके बैक साइड की कटिंग करेंगे। वापस से हम जाएंगे पीडीएफ में और फिर हम यहाँ से हमारा ये बैक साइड का जो एरिया है इसकी कटिंग करेंगे। तो बैक साइड पे जाने के लिए हम सिंपल क्या करेंगे, यहाँ पे नीचे व्हील देख रहे हैं, इस व्हील को हमें राइट साइड की तरफ स्क्रॉल करना है। इस तरह से हम राइट साइड इसको स्क्रॉल कर लेंगे और इसकी भी हम कटिंग करेंगे। न्यू पे क्लिक करने के बाद हम यहाँ पे इस एज पे आ जाएंगे और फिर यहाँ से हम कटिंग करनी स्टार्ट करेंगे। इस तरह से आपको बैक की भी कटिंग कर लेनी है। इसके बाद इसकी भी हम यहाँ पे कॉपी कर लेंगे। कॉपी कर लेने के बाद हम सीधा photoshop ओपन करेंगे और फिर इसको हम पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के लिए हम शॉर्टकट में कंट्रोल और वी यूज़ करते हैं, आपको वही यूज़ करना है, कंट्रोल प्लस वी। तो इस तरीके से ये पेस्ट हो जाता है। इसको भी मैं यहाँ पे साइड में कर लेता हूँ।
अब दोस्तों pan card का हमारा यहाँ पे फ्रंट और बैक दोनों साइड अब यहाँ पे आ चुका है। अब हमें हमारे pan card का फ्रंट और बैक को हमें इस फॉर्मेट में सेट करना है। सेट करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से इसको इस तरह से ड्रैग करके ऊपर ले जाएंगे। इस तरह से हम इसको यहाँ पे ड्रैग कर लेंगे और इसके जो साइज़ है वो हम यहाँ पे मेंटेन कर लेंगे हमारे इस ऑब्जेक्ट के साइज़ से। इसको राइट से हम यहाँ पे स्ट्रेच करेंगे और फिर नीचे बॉटम से स्ट्रेच करेंगे और फिर इसके बाद हम यहाँ पे इस राइट वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। आप एंटर भी प्रेस कर सकते हैं। इसी तरह से दोस्तों ये बैक वाला डॉक्यूमेंट जो है इसको भी हमें इस ऑब्जेक्ट के ऊपर फिट कर लेना है। यहाँ से हम इसको उठा के और इसके ऊपर डाल देंगे और राइट साइड में हम ऑब्जेक्ट से मैच कर लेंगे और इसी तरह से हम इसको बॉटम में भी ऑब्जेक्ट से मैच कर लेंगे। जैसे ये मैच हो जाता है हमें फिर से यहाँ पे क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों इस तरह से हम हाई रेजोल्यूशन में हाई क्वालिटी में हम अपने id card को photoshop में बना सकते हैं। और दोस्तों इसको प्रिंट करने के लिए अगर आपके पास ए फोर में फ़ोटो पेपर है तो आप डायरेक्ट आप यहाँ से प्रिंट कर सकते हैं। और दोस्तों नॉर्मली फ़ोटो पेपर का जो साइज़ आता है वो आता है चार बाई छः। अगर आपके पास चार बाई छः का पेपर है तो उसके ऊपर हम कैसे इन दोनों डॉक्यूमेंट को सेट करेंगे मैं आपको वो बता देता हूँ। हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे फाइल में जाएंगे और न्यू के ऊपर क्लिक करेंगे। न्यू पे क्लिक करने के बाद हम यहाँ पे फोटो में आ जाएंगे। फोटो में आने के बाद तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा ये चार बाई छः का साइज़। आप यहाँ पे इसका विड्थ देख सकते हैं, चार इंच का विड्थ है और हाइट जो है छः इंच की है और थ्री हंड्रेड का रेजोल्यूशन है। इसके ऊपर हमें क्लिक करके और यहाँ से हमें इसको क्रिएट कर लेना है। इस तरह से दोस्तों आपको ये डॉक्यूमेंट जो है क्रिएट हो जाता है। इसके बाद हम डॉक्यूमेंट वाले पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पे आने के बाद हम अपने pan card के फ्रंट को क्लिक करेंगे और फिर शिफ्ट प्रेस करेंगे और इसके बैक को प्रेस करेंगे और यहाँ से हम कॉपी कर लेंगे कंट्रोल सी करके। और फिर हमारा जो चार बाई छः का डॉक्यूमेंट है जो हमने न्यू साइज़ क्रिएट किया हुआ है उसके ऊपर हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हम यहाँ पे इसको पेस्ट कर देंगे। इस तरीके से हमने पेस्ट कर दिया। आप यहाँ पे देखेंगे तो हमारा जो एक जो बैक साइड वाला pan card का एरिया है वो यहाँ पे आगे की तरफ चला गया है, जो ढक चुका है। तो इसको हम क्या करेंगे, थोड़ा हम ड्रैग करेंगे। और दोस्तों इन दोनों को मैच करने के लिए हम क्या करेंगे, इस डॉक्यूमेंट को पूरा इसके ऊपर हम चिपका लेंगे इस तरह से। जैसे ही इसके साथ में ये चिपक जाता है, जैसे ही ये यहाँ पे चिपक जाता है हम इसको फ्लिप कर लेंगे ताकि जब भी आप इस pan card को प्रिंट करेंगे, प्रिंट करने के बाद आपको कटिंग करने की जरूरत ना पड़े। आप डायरेक्ट इसको फोल्ड करके और लेमिनेशन करके आप अपने कस्टमर को दे सकते हैं। तो इसको फ्लिप करने के लिए हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे जाएंगे एडिट में। एडिट में जाने के बाद हम यहाँ पे आ जाएंगे ट्रांसफॉर्म में। ट्रांसफॉर्म में हमें यहाँ पे मिल जाएगा फ्लिप वर्टिकल, इसके ऊपर हम यहाँ पे क्लिक कर देंगे। फिर इसके बाद वापस हम जाएंगे यहाँ पे एडिट में और फिर आ जाएंगे हम ट्रांसफॉर्म। ट्रांसफॉर्म में आने के बाद फ्लिप हॉरिजॉन्टल। अब दोस्तों आप इसको अगर आप प्रिंट करेंगे तो प्रिंट करने के बाद आपको इसको कटिंग करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप इतने एरिया को यहाँ से कटिंग करेंगे कटिंग करने के बाद आप यहाँ से बीच से जो है इसको फोल्ड कर देंगे तो ये एक्चुअल pan card के साइज़ का ये बन जाएगा। आप चाहे तो इसको फ़ोटो पेपर में प्रिंट कर सकते हैं या फिर अगर आपके पास प्लास्टिक id card है तो आप प्लास्टिक id card पे भी इसको प्रिंट कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और आपका कोई सवाल है तो आप मुझे नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको बड़ी बारीकी समझाया है कि आप id card कैसे photoshop में क्रिएट करेंगे। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर आपका कोई सवाल है तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और अभी तक अपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में दिए बेल आइकन को प्रेस करके ऑन कर लीजिए। और अगर आप हमारा ये वीडियो फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए, ताकि हमारी जो भी इन्फॉर्मेटिव और टेक्नोलॉजिकल वीडियोस आए उसका नोटिफिकेशन डायरेक्ट आपके पास पहुंच जाए और उन सभी वीडियो को आप सबसे पहले देख पाए। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। मिलता हूँ मैं आपसे इसी तरह के एक और इंटरेस्टिंग वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।